स्कूटी रोड से लगभग दो तीन सौ मीटर नीचे गई है खाई में। ये तो बड़ा खतरनाक सा जोन बन गया है। पहाड़ पे छोटी सी गलती भी बहुत भारी पड़ सकती है। जो इनके ठेकेदार हैं वो डेली मेरी वीडियो देखते हैं। प्रीति सीधे अपनी शादी का एल्बम देखने लगी। तो आज सुबह सुबह जैसे बाहर निकले तो बाहर का माहौल देखिए कितना गजब का हो रखा है। प्यारे प्यारे से बादल ऊपर उठते जा रहे हैं, बर्फ से ढकी हुई चोटियाँ बड़ी सुंदर दिखाई दे रही हैं ऐसे में। तो आज ज़रा मौसम सही हुआ है तो यहाँ पे काम वाले भी आ चुके हैं, पर जो कॉलम के गड्ढे हैं ना उनमें खूब सारा पानी भरा हुआ है, तो वो बाहर निकालना पड़ेगा एक बारी। तो चलिए जी, आज से यहाँ पे सीमेंट का काम भी शुरू हो जाएगा। थोड़ा सा मसाला बनाना है कॉलम वगैरह भरने के लिए। बस ये मौसम अपना साथ देता रहे। और मुझे ना छत से पानी का जुगाड़ भी करना है, इस टैंक से एक पाइप लगाना है। तो सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम है alok rana और स्वागत है आप सभी का देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से। अभी सुबह के करीब सवा दस हो रहे हैं और आज के दिन की शुरुआत भी हो चुकी है। बाकी पहाड़ों के नज़ारे तो बड़े सुंदर से हो रखे हैं बारिश और बर्फबारी के बाद, पर धीरे धीरे ना फिर से बादल आने लगे हैं। फटाफट से यहाँ पे सीमेंट वगैरह का काम आज पूरा कर देते हैं, जो कि सबसे ज़रूरी है क्योंकि मौसम का कोई भरोसा नहीं। फिर से धीरे धीरे बादल आने लगे हैं, लगता है ये मौसम हमारा साथ नहीं देने वाला है। खैर तब तक सीमेंट का सारा काम कर देंगे, फिर आराम से वो सूखता रहेगा। गांव में भी ज़्यादातर जगहों आजकल ही कंस्ट्रक्शन लगा रहता है, क्योंकि घोड़े खच्चर भी मिल जाते हैं, काम करने वाले भी मिल जाते हैं। अब यहाँ पे जब तक काम चलता रहेगा तो जो इनके ठेकेदार हैं वो डेली मेरी वीडियो देखते हैं, तो उनको लाइव अपडेट भी मिलती रहेगी, हर दिन की अपडेट अगले दिन कि क्या काम हुआ क्या नहीं हुआ।
ये बैठे रहेंगे तो ठेकेदार उधर देख लेगा।
हाँ, काम नहीं करेंगे तो <laughs> अगर अगले एक महीने तक मौसम सही रहता है तो क्या पता यहाँ पे छत पड़ने की तैयारी भी हो जाए तब तक, लेकिन डिपेंड करता है मौसम पे।
हाँ।
पर अच्छी बात यह है कि बारिश की वजह से ना पूरी ईंटों में अच्छे से तराई हो गई है। लगभग एक ईंट का वेट तीन चार किलो के आसपास तो हो ही गया है। और जैसे यहाँ पे काम लगेगा ना, हमको ये सोलर पैनल और ये टैंक हटवाना पड़ेगा यहाँ से। और सरिया भी देखो ना, दो दिन की बारिश से कितना जंग पकड़ने लगा है।
एक बड़ी दिक्कत हो गई है, यहाँ पे मसाला तो बनाया और फिर से बारिश शुरू हो गई है। पता नहीं मौसम क्या बदल रहा है ऐसे। तीन कट्टे का मसाला और मौसम भी गड़बड़ हो रहा है। देखते हैं इसको फटाफट से डलवाना पड़ेगा। अभी दो दिन पहले यहाँ घर पे कोई सब्जी ले आया था धंधरू की, बहुत सारी, वो भी जो कि अभी यहाँ इस कट्टे पे रखी हुई है। ये मेरे मामा जी ने गाँव में किसी से मंगवाई थी। अब मुझे ना ये वाली सब्जी मार्केट तक ले जानी पड़ेगी। तो मैं कल इस वाली न्यूज़ की बात कर रहा था, देखिए प्रीति बुआ की वीडियो देखी?
प्रीति बुआ की। और मैंने उसमें Priyanka yogi tiwari बुआ भी देखी।
अच्छा सब देखी, तो ये हमारी डेली की व्यूअर है। अभी मुझे मंगोली तक जाना पड़ेगा इस थैले को ले जाके मामा जी के साथ। और चाबी ही भूल गया बाइक की घर, मुझे ही घर आना पड़ा हेलमेट और चाबी लेने के लिए। चलो जी अब फटाफट से चलते हैं मंगोली की तरफ, हेलमेट जरूरी था। आज तो मनसुना मार्केट बिल्कुल सुनसान सा है और अभी मुझे जाना है मंगोली गांव तक, जो कि लगभग यहाँ से है सात किलोमीटर की दूरी पे। तो सुबह के टाइम पे पास में एक स्कूटी पर नीचे गिरी है, वहाँ पे दिखाई तो नहीं दी, शायद नीचे चले गई होगी। तो बहुत दिक्कतें हैं भाई यहाँ इन सड़कों पे आजकल। चलो जी पहुँच चुके हैं मंगोली चारी तक। तो यहाँ से नीचे का रास्ता है अपने ननिहाल मंगोली के लिए। अब मामा जी को एक महीने की सब्जी का जुगाड़। <laughs> बाकी मेरा काम बस यहीं तक था, मामा जी को छोड़ने के लिए आया। तो मंगोली से तो बहुत सारी पुरानी यादें हैं, ननिहाल जाना आना लगा रहता था। बाकी आज ठीक सामने गुप्तकाशी वाले रूट पे गाड़ियाँ बिल्कुल भी नहीं चल रही हैं, वहाँ चक्का जाम करा हुआ है आज लोकल लोगों ने। तो ये मैं पहुँचा हूँ वडला धार में, यहाँ पे थोड़ा सा रुक के आस पास के नज़ारों का आनंद लेते हैं। तो इस जगह से सामने उखीमठ मार्केट और इस साइड गुप्तकाशी मार्केट और केदारनाथ घाटी दूर दूर तक दिखाई देती है। अब निकलते हैं यहाँ से भी। हाँ नमस्ते, अब आओ ना। तो यहाँ पे कैलाश मिला है। कैलाश बोल रहा है कि सुबह उसने स्कूटी को वहाँ से नीचे गिरते हुए देखा है, उसकी वीडियो में रिकॉर्ड भी हुआ है बोला। अभी एक बार मैं पुराने वाले घर पे जाके लंच वगैरह कर देता हूँ, फिर आराम से जाएंगे नए वाले घर पे काम वगैरह देखने के लिए। रोड बनने से गाँव को सुविधाएं तो ज़रूर से होती हैं, लेकिन जब रोड बन रही होती ना तो बहुत सारे नुकसान भी होते हैं। बाकी अब कोशिश करते हैं कि वो स्कूटी जहाँ नीचे गिरी है पहाड़ से उसको देखने की। चलो जी जैसे घर पे पहुँचे तो यहाँ पे आ रखी हैं हमारी मौसी पंकज की माँ और ये हमारी चाची जी हैं बरसाल गांव से। माँ यहाँ पे लगी है आज धंधरू की सब्जी काटने पे।
स्कूटी रोड से लगभग दो तीन सौ मीटर नीचे गई है खाई में। बहुत ही बुरा हुआ, लेकिन अच्छी बात ये हुई कि जो स्कूटी चला रहे थे वो सेफ हैं, ऊपर रोड में ही स्कूटी से अलग हो गए थे, वरना ऐसे पहाड़ों में बहुत बुरे बुरे से हादसे भी होते हैं। तो यह इन खूबसूरत से पहाड़ों का दूसरा पहलू, जहाँ की सड़कों पर चलना भी आसान नहीं होता है। पहाड़ पर छोटी सी गलती भी बहुत भारी पड़ सकती है। सामने पे लगातार रोड कटिंग का काम जारी है, उससे ना बड़े बड़े से पत्थर नीचे गिर रहे हैं। इससे जंगलों को नुकसान तो होता है, लेकिन इस बात की पूरी भरपाई करी जा रही है। गिरिया को जाने वाली नई रोड पे नए नए पौधे लगाए गए हैं। ये सबसे ज़रूरी काम था जो कि किया गया है। माँ पापा तो आराम से आएंगे, मैं तब तक निकल पड़ता हूँ नए वाले घर पे। सामने पे अभी काम थोड़ा सा रुका हुआ है, फटाफट से चलते हैं क्योंकि अगर जाम लगा तो आधे घंटे तक और रुकना पड़ेगा फिर। बाकी सामने के पहाड़ों से फिर से मौसम गड़बड़ होने लगा है। अब थोड़ा सा यहाँ पे जाम में तो रुकना ही पड़ेगा। चलो जी, रोड खुल तो चुकी है, पर बड़ा डर है भाई इन सड़कों पे चलने में। कल के हिसाब से तो आज यहाँ पे काफ़ी सही है फिर भी। और सुबह स्कूटी यहीं से नीचे गिरी है, ये तो बड़ा खतरनाक सा जोन बन गया है। यहाँ से तो नीचे सीधे नदी दिखाई देती है। सरकार को यहाँ की रोड की कंडीशन पर ज़रूर से ध्यान देना चाहिए। वैसे ऊंचे ऊंचे से पहाड़ हैं, सिंगल रोड है, वो भी ख़राब रहेगी तो फिर बहुत दिक्कतें होने वाली हैं। आजकल की दौड़ भाग देखिए, दो साल पहले के दिनों की यादें ताज़ा होगी और उस टाइम पर हम खुद भी काम करते थे। चलो जी, यहाँ पे मिस्त्री लोग लगे हुए हैं कॉलम में सीमेंट मसाला वगैरह भरने में। बस सामने से मौसम खराब होता जा रहा है, उससे पहले सारा काम निपटाना पड़ेगा। बाकी छोटे बच्चे देखिए आज भी लगे हैं मस्त मजे से झूला खेलने पे, और ऊपर उन्होंने आज खूब डब्बे बोतल वगैरह सब चीजें बांध दी भाई। बाकी यहाँ पे कंजस्टेड जगह थी तो इसी जगह पे अपना नक्शा घुमाना पड़ेगा। ऊपर जो ये वाला कमरा बनेगा उसके लिए वॉशरूम यहाँ से कुछ जुगाड़ करके बनाना पड़ेगा। अब कुछ जगह पे नीचे चट्टान लगी है तो वहाँ पे ऐसे ड्रिल करके सरिया फंसाने पड़ेंगे अंदर। बारिश भी शुरू हो गई है तो जो सीमेंट आज डाला है उसको ढका के रख देंगे अच्छे से। इधर साइड से तो बर्फबारी हो रही है, यहाँ हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है और ऊपर देखिए धूप लगी हुई है। सारे मौसम एक ही साथ हो रहे हैं भाई। शाम होते होते मौसम भी सही होने लगा है और सामने बर्फ से ढकी हुई चोटियां बड़ी सुंदर दिखाई दे रही हैं। अपने फोन के टेन एक्स जूम से कुछ फोटोज क्लिक कर देते हैं इनकी बढ़िया बढ़िया। बाकी घर पे आते ही पापा जी लग गए फिर से काम पे। यहाँ पे पानी जमा हो रहा है तो उसको बाहर निकालना पड़ेगा।
तो चलिए जी, घर पे प्रीति और प्रीति के हस्बैंड भी पहुंच चुके हैं। अचानक से
अरे यार ऐसे ही हुआ अचानक।
अब माँ को सरप्राइज दे रहे थे, माँ ने खराब कर दिया।
वही तो, तभी तो बोलते हैं कि स्त्री के पेट में बात नहीं पचती पर। <laughs>
और घर पे आते ही प्रीति सीधे अपनी शादी का एल्बम देखने लग गई।
क्या करें, ये क्या है इतना भारी?
अब वहाँ की शादी का एल्बम कब आएगा?
वहाँ क्या अभी आ गया, अब दीदी लोग लेके आएंगे।
आगे चलो बढ़िया, अब आराम से देखेगी अपनी शादी की फोटो। बाकी प्रीति के घर पे आने से खूब चहल पहल बढ़ गई है और कल हम एक स्पेशल सी जगह पे जाने वाले हैं सभी लोग। तो इस वीडियो को भी यहीं पे क्लोज करते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं alok rana मिलता हूँ आपसे अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय देवभूमि उत्तराखंड।